नमस्कार मित्रों, MyStocks चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम यहाँ पे पहले तो तीन स्टॉक्स के बारे में जानने वाले हैं, बहुत ही अच्छे खासे स्टॉक्स लग रहे हैं, बट इससे पहले कुछ चीज़ें जानने की ज़रूरत है कि बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि भाई यहाँ से nifty 20,000 टच हो गई या फिर यहाँ पे वापस 15,000 के नियर पहुँच जाएगी। क्या मतलब यहाँ पे बहुत सेंटिमेंट्स लोगों के जुड़ चुके हैं अभी stock market के साथ, क्योंकि लोगों अभी nifty ऑल टाइम हाई के पास है और बहुत सारे लोगों के पोर्टफोलियो अभी भी माइनस में है। सो ये एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि ऑल टाइम nifty हाई में है, अगर nifty क्रैश होने लग गई तो हमारा पोर्टफोलियो में पहले माइनस है, वो और माइनस चले जाएगा। लॉस बुक कर ले या फिर यहाँ पे कंटिन्यू रखे, nifty आगे चलेगा या फिर क्या करेगा। सो पहले तो मेरा ये कहना है कि आपने nifty 50 को नहीं खरीदा है, आपने कुछ कंपनीज खरीदे और वो कंपनी अच्छी वर्क कर रही है, अच्छा खासा सेल्स कर रही है। अगर कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग होगी तो आपको शेयर्स बेचने की जरूरत नहीं है। बट कोई ट्रेडर मुझसे यह सवाल पूछता है तो मैं उसके आंसर सभी भी दे देता हूँ। सो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो nifty 50 के चार्ट है, लगभग आज के दिन में बहुत ही ज़्यादा सेल ऑफ हुआ था, लगभग देख सकते हैं ये लगभग आप थोड़ा सा पीछे करता हूँ मैं, तो ये जो बड़ी कैंडल है ना वो बहुत दिनों तक नहीं दिखाई दी थी। ये सबसे बड़ी कैंडल थी लगभग अप्रैल की। उसके बाद देखिए छोटा-छोटा कैंडल था, पर इतनी बड़ी जो रेड कैंडल बनी आज के दिन में, जैसे कि देख सकते हैं आज के दिन 28, अ, जो सितंबर का जो रेड कैंडल बनी थी इतनी बड़ी, और लगभग उसने लो लगाया था, आप यहाँ पे देख सकते हैं 17,576 रुपीज़ का लो, जो कि बहुत ही एक दिन में डाउन हो गया था। सो बहुत सारे लोग डर गए थे, किसी ने लॉस बुक कर लिए, किसी कोई कह रहा है कि भाई बेच दूँ क्या, बहुत डरे हुए। कोई दिक्कत की बात नहीं है, मार्केट में ऐसा होता रहता है हर, मतलब अगर आप पुराने तो बात अलग है, मार्केट में अगर आप नए हो सो आपको एक्सपीरियंस नहीं, इसके लिए आप थोड़े से डर गए होंगे। तो दोस्तों एक बात बता दो आपको, अगर आपने कोई शेयर फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग खरीद के रखा है और वो गिर रहा है तो एक बात समझ लीजिए, आपको वहां पे मौका मिल रहा है बाय ऑन डिप का, तो आप वहां पे और शेयर्स खरीद के रखिए। बट प्रॉब्लम ये हो जाएगी कि यहाँ से अगर nifty आगे चल गई 20,000 के लिए, सो ये हो जाएगा कि आपको जो शेयर्स बेच रहे हो डर के मारे, उन्हीं में जो लॉस हो रहा है अभी आपको वो प्रॉफिट में कन्वर्ट हो रहा था, बट आपने सेल कर दिया, इसके लिए होगा नहीं। सो फर्स्ट, अ, बात यह है, आपने पूरा nifty 50 खरीद के नहीं रखा है, आपने कुछ शेयर्स खरीद रखे जो कि आपको अच्छे लगते हैं। सो आई होप अगर आप उनके फंडामेंटल्स अच्छे रहेंगे तो वो वर्क अच्छे करेंगे, टेक्निकल्स रहेंगे, सो वो शॉर्ट टर्म में भी अच्छा खासा गेन करेंगे। अब ये बात हो गई फंडामेंटल्स वालों के लिए कि भाई शेयर्स अच्छे हैं तो रखे या बेच दे, रखो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, nifty कितने भी गिरने दो आप उन्हें एवरेज कर सकते हो। बट अभी बात करते हैं ट्रेडर्स लोगों की, जिनके ज़्यादा से ज़्यादा सेंटीमेंट जुड़े होते हैं लाइन्स पे, ट्रेड लाइन्स पे और यहाँ पे कह सकते हैं कैंडल स्टिक्स पे। सो अगर कैंडल स्टिक के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे कैंडल आप समझ सकते हैं, यहाँ पे बेरिश कैंडल है और अच्छी खासी आज प्रॉफिट बुकिंग कह सकते हैं, या फिर यहाँ पे मार्केट में बेरिशनेस भी दिखाई दे रहा था। अभी एज एन मैं भी खुद ट्रेडर हूँ, तो अगर मुझे मेरे ट्रेड्स क्लोज करने होंगे तो समझिए मेरे तो वहाँ पे सभी ट्रेड्स में स्टॉप लॉस कंपलसरी होता ही है, बट एक ह्यूज ट्रेड लग-, ले रखा है मैंने और nifty 50 का अगर उनमें से कोई है, nifty 50 शेयर मतलब जो nifty 50 इंडेक्स है, अगर उनमें से कोई मेरा एक शेयर है तो मैं वहाँ पे कब पोजीशन क्लोज करूंगा, लगभग मेरा सपोर्ट ये रहेगा दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं सपोर्ट ये लगभग वो कितने का है, 17,257 रुपये का। अगर यहाँ से भी नीचे nifty दो दिनों में आती है फिर I will book my loss, ठीक है, मैं लॉस वहाँ पे बुक कर लूँगा।
अभी ये हो गए ट्रेडर लोगों की बात। अभी सीन ये है कि ये लोग पूछ रहे थे कि भाई ऑल टाइम अच्छे शेयर्स बताओ, तीन शेयर्स ऐसे हैं जो कि ज़्यादा लॉस में नहीं हो सकते, ज़्यादा लॉस नहीं करवा सकते और अच्छा खासा कंस्टेंटली प्रॉफिट देंगे। तो चलिए उन तीन शेयर्स की बात करते हैं। तो उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram channel और Instagram दोनों का भी लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हो। बहुत अच्छे अच्छे शेयर्स में बीटीबीएस ट्रेडिंग के लिए और बाकी चीज़ों के लिए भी मैं देते रहता हूँ, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा stock market का नॉलेज हो पाए, आप ज़्यादा से ज़्यादा सीख पाए और कंस्टेंटली प्रॉफिटेबल रहो दोस्तों। सो सबसे पहला मेरा बेट है बीएसई पे। अभी वाई ऑन बीएसई। सो जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ कि मुझे कोई अगर अच्छा खासा शेयर लगता है वॉल्यूम देख के, प्राइस एक्शन देख के, तभी मैं बाय करता हूँ। सो यहाँ पे मैंने कल ही एक ये मतलब देख लिया था कल ही, बट मैंने अपने इसमें डाला नहीं था और आज के दिन में इसका बीटीबीएस दिया हूँ मैं, लगभग यहाँ से देख सकते हैं। बहुत सारे लोग पूछते हैं मुझे आप यहाँ पे इसके बॉडी पे क्यों लाइन बनाते हो, इसके टॉप पे मतलब जो टॉप है उस पर क्यों नहीं बनाते। देखो लोगों ने क्या किया है, यहाँ पे क्लोज किया है, मतलब यहाँ पे फेयर वैल्यू उनको लग रही है और आप बॉडी से उसे कनेक्ट करते तो ज़्यादा से ज़्यादा आप डॉट्स या फिर ज़्यादा से ज़्यादा आप यहाँ पे रेजिस्टेंस कैच कर पाओगे। जितने रेजिस्टेंस आप ज़्यादा कैच कर पाओगे उतना आपका जो ट्रेड होगा वो ज़्यादा से ज़्यादा पॉसिबल वे में जाएगा, ठीक है। अगर आप ऊपर का लाइन लाइन पकड़ोगे तो मतलब नहीं रहेगा उसका कोई भी। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक अच्छा खासा ब्रेकआउट मुझे मिल चुका था विद अ गुड वॉल्यूम। सो मैंने ये ट्रेड आज के बीटीबीएस के लिए दिया था। अभी देखते हैं कल के दिन में क्या होता है। जैसे कि कल का हमारा बीटीबीएस आज टेन परसेंट फिफ्टीन परसेंट तक अपसाइड मोमेंटम दिया था। आठ सौ सत्तावन रुपये का बीटीबीएस दिया था मैंने इंडियन ग्लूकोज में, वहाँ से वो लगभग आठ सौ बीस रुपये, सात सौ अट्ठावन से आठ सौ बीस रुपये इन जस्ट वन नाइट, मतलब आप समझ सकते हैं। मैंने वो ढाई बजे के आसपास एक वो किया था, मैंने दिया हुआ था और उसके बाद वो सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास लगभग आठ सौ बीस रुपये के आसपास था। वो भी मैंने टेलीग्राम पे डाला था और Instagram पे भी स्टोरी में डाल मेंशन किया हुआ था। अगर आप दोनों जगह पे फॉलो करते तो आपको बहुत अच्छा खासा गेन होता। अभी ये एक अच्छा खासा ट्रेड मुझे लग रहा है कि यहाँ से ये ऑल टाइम हाई ब्रेक करके अच्छा खासा मोमेंटम बनाएगा। अभी इसका शेयर प्राइस लगभग चल रहा है बारह सौ सड़सठ रुपये और मेरा इसके लिए जो बेट होगा वो लगभग फिफ्टीन हंड्रेड का होगा और जल्द ही कंप्लीट हो जाए ऐसे आशा करता हूँ। अभी मार्केट तो बहुत रॉकेट चल रहा है, बट बीएसई का इंडेक्स अच्छा खासा चल रहा है, बट क्या बीएसई के शेयर्स अच्छे खासे चल रहे हैं वो तो अभी पता चलेगा दो चार दिनों में दोस्तों। तो ये फर्स्ट स्टॉक है मेरा बीएसई जिस पे मैं बेट लगाता हूँ, बहुत अच्छा खासा गेन हो सकता है। इवन ये मैंने आ, मेरा बीटीबीएस के लिए भी दे रखा है, बीटीबीएस बोल रहा हूँ, बीटीएसटी के लिए दे रखा है। अगर बात करते हैं दोस्तों सेकंड स्टॉक की, तो यहाँ पे देख सकते हैं I E X Indian Indian energy exchange. तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी मेरे पोर्टफोलियो में कब से है वो भी बताता हूँ आपको। ये मैंने एक बार ये देखा करके या इस शेयर ने पीछे एक बार जब ट्रेंड लाइन बनी हुई थी तब बहुत अच्छा खासा रिटर्न दिया था, जैसे कि आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये रहा, यहाँ पे मुझे एक अच्छा खासा लगा कि यार एक मोमेंटम बन रहा है। सो यहाँ पे आ, मैं वेट किया, तुरंत बाइंग नहीं किया इस पे, बट दूसरा मौका मुझे यहाँ पे मिला और मैं इसका इंतजार मैं नहीं छोड़ा, फिर मैं इसका बाई कर लिया था पोजीशन। सो यहाँ के पोजीशन से लगभग मेरी पोजीशन, सो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो लाइन है वो लगभग ब्रेकआउट के नियर जाती है तो उसका शेयर प्राइस बन जाता है दो चार सौ दस रुपये। और चार सौ दस रुपये से थोड़ा ऊपर चार सौ पंद्रह या चार सौ सोलह के नियर का मेरा बाइंग है। उसके बाद ये शेयर बहुत ही बढ़िया रॉकेट बनता हुआ नजर आया, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम इसने दिया और एक अच्छे खासे रिटर्न्स मुझे इसमें अभी भी मिल रहे हैं। लगभग मेरा जो पोर्टफोलियो लगभग thirty to forty percent upside है और मैं आशा करता हूँ अभी भी इसमें जो थोड़ा सा आ, कह सकते हैं कि डिस्ट्रीब्यूशन फेज तो नहीं कह सकते, आप कह सकते हैं डिस्ट्रीब्यूशन फेज भी थोड़ा सा इसमें डिस्ट्रीब्यूशन फेज चल रहा है जो कि जल्दी ही कंप्लीट हो जाएगा और एक अनदर वन अपसाइड मोमेंटम देखिए सात सौ रुपये क्रॉस करेगा जल्दी ही। अभी इसका शेयर प्राइस कुछ छह सौ रुपये के नियर चल रहा है और जल्दी ही ये लगभग सात सौ रुपये के ऊपर क्लोज होता हुआ नजर आएगा और बहुत ही बढ़िया शेयर है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर है। बहुत सारी जो चीज़ें हैं इनकी वो कह सकते हैं कि मोनोपोली में भी है और बहुत बढ़िया शेयर है। इसके बारे में मैंने बहुत अच्छा खासा स्टडी भी कर रखा है। सो आपको अगर ये शेयर खरीदना है तो प्लीज़ आप यहाँ पे एक बार इसके फंडामेंटल ज़रूर चेक कर लेना। मैंने ऑलरेडी कर रखे हैं, मुझे अच्छे लगे तो मैं बाय किया। बाकी मेरा तो एवरेज प्राइस बहुत नीचे वाला है, मतलब समझ सकते हैं कि चार सौ बीस रुपये भी पकड़ लेंगे एवरेज प्राइस, तभी मेरे को बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट अभी के लेवल्स पे मिल रहा है। अगर आपको भी ऐसा प्रॉफिट चाहिए तो कंस्टेंटली वीडियोस देखिए, मैं शेयर्स कंस्टेंटली देते रहता हूँ ताकि आप, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। stock market मार्केट में आप लॉस करके एग्जिट होने से अच्छा प्रॉफिटेबल रह के कंटिन्यूसली stock market में रहो दोस्तों। तो दोस्तों मेरी लास्ट बेट है वो शेयर है कोटक महिंद्रा बैंक। अभी ये क्यों मैंने चूज़ किया, अगेन मैं कह रहा हूँ कि मुझे इस पर पहले ही इंडिकेटर मिल गया था लगभग सत्रह सौ बीस रुपये के नियर ही। उसके बाद मैंने उस पर जंप अप नहीं किया क्योंकि तब बैंकिंग सेक्टर बहुत ही बैड परफॉर्मेंस दे रहा था। और कोटक महिंद्रा बैंक तो अच्छी खासी बैंक है, इंडिया की सेकंड नंबर की बहुत बड़ी बैंक है और कंस्टेंटली प्रॉफिटेबल रही है। उदय कोटक जी इंडिया के फिफ्थ रिचेस्ट पर्सन है, so I will be respect them. But क्या है, मैं <laughs> शेयर्स में सिर्फ और सिर्फ इंडिकेटर्स देख के और सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ देख के इन्वेस्टमेंट्स नहीं कर सकता हूँ। मुझे पूरा सेक्टर और बाकी चीज़ें भी इन्वेस्टमेंट्स करनी देखनी होती है। बट इस शेयर ने बहुत ही अच्छे खासे रिटर्न्स दिए, लगभग सत्रह सौ रुपये से अच्छे खासी रैली करके इसने लगभग अभी दो हज़ार बहत्तर रुपये के आसपास का शेयर प्राइस है, जो कि ऑल टाइम हाई पे है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रेकआउट देके भी ऊपर है और जो कैंडल स्टिक है, आप यहाँ पे जो कैंडल स्टिक देख रहे हो बहुत ही ग्रेट कैंडल स्टिक है। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही ग्रेट ग्रेट कैंडल स्टिक इसने दी हुई है, जो कि पूरी पूरी ग्रीन है। और मुझे लगता है कि इसमें और बाइंग मजबूती से आएगी। थोड़ा बैंकिंग सेक्टर में भी हमें ध्यान देना चाहिए। मैं दे नहीं रहा हूँ ज़्यादा बैंकिंग सेक्टर में ध्यान, बट स्टिल एक सेक्टर में मिस कर रहा हूँ तो ऐसा नहीं है कि मुझे कुछ और सेक्टर्स में मिस कर दूंगा। मैं बिलीव करता हूँ कि यहाँ पे और भी मुझे कुछ शेयर्स मिले हैं अच्छे खासे, जो कि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा परसेंटेज ऑफ रिटर्न दे सकते हैं। सो, एक छोटा मैं इसे टाइम पास कर रहा हूँ, ये इतना मायने नहीं रखता, बट कह सकते हैं कि ऑल टाइम हाई के नज़दीक है और इसी रेंज में ये घूम रहा है, तो स्टिल ये अपसाइड रेंज है, ठीक है। ये कौन सी रेंज आप यहाँ पे देख सकते हैं ना, अपसाइड रेंज है। कंस्टेंटली यहाँ से ये शेयर अपसाइड जा रहा है, तो मुझे लगता है कि यहाँ पे और भी हमें गेन हो सकता है। लगभग जो मेरे टारगेट है इसके लिए ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज़ के मतलब चौबीस सौ रुपये के टारगेट से अभी लगभग दो हज़ार बहत्तर रुपये के आसपास इसका शेयर प्राइस चल रहा है। तो मुझे लगता है तीनों शेयर्स अपने सेक्टर में सेक्टर है उसमें बेस्ट है, टॉप है और अच्छा खासा रिटर्न्स आने वाले दिनों में दे सकते हैं। आप इसे लॉन्ग टर्म्स के लिए भी शेयर रख सकते हैं, दस बीस साल के लिए रखिए, अच्छा खासा पैसा कंपाउंड भी होगा, ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट में प्रॉफिटेबल रहोगे। अभी बात करता हूँ सबसे मेन चीज़ों की। तो ये है कि इनमें nifty कितनी भी गिरे ये शेयर ज़्यादा नहीं गिरेंगे, क्योंकि इनमें ना लिक्विड कैश बहुत अच्छा खासा है, तो ये शेयर में ज़्यादा गिरने का संभावना नहीं है, ठीक है। और गिरे भी तो हमें एवरेज करना है, उन्हें बेच के निकलने जाना है। stock market में अगर आप बेच के निकल जाते हो, भाग जाते हो, तो कोई भी मतलब नहीं है। अभी दोस्तों मुझे बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि आप एक चीज़ क्यों नहीं करते, आप मतलब समझिए आपको पता है कि यहाँ पे ब्रेकआउट मिलने वाला है, ये बी एस सी का चार्ट है, तो आपको पता है कि यहाँ पे ब्रेकआउट मिलने वाला है, ठीक है, यहाँ पे ब्रेकआउट मिल जाएगा, चलो अभी बाय कर लेते हैं और ब्रेकआउट मिलने के बाद और बाय करेंगे। सो मैं एक बात कहना चाहता हूँ दोस्तों, मार्केट आप ये आपका क्या हो गया, अंदाज़ा हो गया कि मैं अंदाज़ा लगा रहा हूँ यहाँ पे ब्रेकआउट मिलेगा। मार्केट आपके अंदाज़ा की कुछ इज्जत नहीं करता, ठीक है। कोई भी इंसान रहने दो, कितना भी बड़ा इंसान रहने दो, अंदाज से कुछ नहीं होता है। मार्केट में जितने बायर्स और सेलर्स होते हैं उससे कई ज़्यादा बाकी चीज़ों भी देखना पड़ता है। यहाँ पे मैं बाय कर लूँगा, गलती से अगर इसको ब्रेकआउट नहीं मिला तो कसम बता रहा हूँ ये रजिस्टेंस पकड़ेंगे, इतने सेलर्स पे लेंगे, इतने पे लेंगे, आप मार्केट के बाहर निकल जाओगे। ये यहाँ से कब यहाँ पे आ जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। इसीलिए जब भी आपको कंफर्मेशन हो कि अब मौका है तभी बाय कीजिए, ट्रेड कम कीजिए पर परफेक्टली कीजिए, कंस्टेंटली मार्केट में प्रॉफिटेबल रहिए। अगर लॉस भी लेना है तो बहुत स्मॉल क्वांटिटी में लॉस लीजिए, ठीक है। जो रेशियो रहता है वो बहुत छोटा होना चाहिए आपको, जो profit to risk to reward ratio है बहुत अच्छा खासा रहना चाहिए। अगर रिस्क आप एक का ले रहे हो तो कम से कम प्रॉफिट आपको फाइव पॉइंट्स का तो होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। सो आई होप थोड़ी सी आइडियोलॉजी है वो ये है कि ब्रेकआउट के बाद ही मैं शेयर्स खरीदता हूँ, उसके पहले बहुत रिस्क होता है और इतना भी रिस्क नहीं उठाना है कि मार्केट आपको कहीं का ना छोड़े। सो आज के लिए इतना ही। तीन शेयर्स मेरे पोर्टफोलियो में पहले से ही है और आपको खरीदना है तो आप खरीद के रखिए। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगेगी तो प्लीज़ यार लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और आने वाले दिनों में आपको अच्छे अच्छे शेयर्स चाहिए तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर देना चैनल को। और नीचे डिस्क्रिप्शन में बी टी एस टी कॉल्स के लिए अच्छे अच्छे शेयर्स मैं देते रहता हूँ, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक बार लिंक चेकआउट जरूर कर लेना दोस्तों।